Hello guys welcome to my youtube channel. आज हम एक और car रिव्यू के साथ आ चुके हैं। तो कल वीडियो नहीं आ पाई, उसके लिए बहुत बहुत माफ़ी। तो अब नई वीडियो आ गई है तो उसका नाम है गाड़ी का हम रिव्यू करेंगे, वो है jeep compass sport 1.4 petrol. तो यानी कि जो jeep कंपास गाड़ी है उसका बेस वेरिएंट मैं रिव्यू करूँगा। तो जैसे मैं पहले बताता आया हूँ कि भाई बेस वेरिएंट से पता लग जाता है कि कंपनी वाले कस्टमर्स को चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं। तो jeep कंपास यार मुझे बहुत अच्छी लगती है, ठीक है। इक्कीस लाख रुपए ऑन रोड प्राइस इसका दिल्ली दिल्ली बेस वेरिएंट का। और बेस वेरिएंट में दुनिया भर के फीचर दिए हुए हैं जो आपको नहीं भी चाहिए वो भी इस गाड़ी में दिया हुआ है, ठीक है। बेस वेरिएंट लगेगा नहीं कि बेस वेरिएंट है, लेकिन है बेस वेरिएंट। तो सबसे पहले इसकी इंजन के थोड़ा बारे में बताता हूँ। तो one three six eight C C exact figure है। वैसे इसको jeep कंपास बोलते हैं, मॉडल नंबर है स्पोर्ट 1.4 पेट्रोल में आती है, ठीक है। और 21 लाख रुपए ऑन रोड प्राइस है। अगर मैं पावर आउटपुट की बात करूँ तो एक सौ इकसठ बी एच पी यानी 161 बी एच पी आपको मिलती है 250 एन एम के टॉर्क में। यानी कि 161 बी एच पी आप समझें कि किस हिसाब से गाड़ी में पावर दी गई है इक्कीस लाख रुपए के हिसाब से। बाकी कलर में कौन कौन से अवेलेबल मिलेगी आपको, चाहे बेस वेरिएंट ले लें आप, वो ब्रिलियंट, मतलब मैं आपको अपनी लैंग्वेज बताता हूँ, ब्लैक में मिलेगा, green, blue, grey, red, minimal grey और ब्राइट वाइट। तो मेरा पर्सनल फेवरेट भाई इसका रेड कलर है, ठीक है। तो रेड कलर की बात ही अलग है। बाकी जो बेस वेरिएंट है वो डुअल टोन तो नहीं आता, अगर हम इसका टॉप एंड वेरिएंट चेक करें तो उसमें रेड कलर जो है बेहिसाब सुंदर लगता है। बाकी इसका बेस वेरिएंट का कोई रेड कलर का कोई तोड़ है नहीं, वो जितना प्यारा और एलिगेंट और डिफरेंट लगता है, बाकी से वाइट वाइट में इतनी अच्छी लगती नहीं है मेरे को jeep कंपास, ठीक है। बाकी इंजन की बात करें तो फोर सिलेंडर का इनलाइन फोर वॉल्स इंजन है। इंजन का एग्जैक्ट नाम जानना है तो वो है वन पॉइंट फोर मल्टी एयर। बाकी पेट्रोल में है, फ्रंट व्हील ड्राइव गाड़ी है और सिक्स गियर में आती है। सबसे अच्छी बात है कि मतलब गियरिंग में कोई इशू आपको नहीं होने वाला है कि फिफ्थ गियर दे दिया तो दिक्कत होती है, तो सिक्स गियर में आपको मिलेगी, तो यानी स्मूथ चलेगी। टर्बो चार्ज इंजन है आपका ये, आइडल स्टार्ट स्टॉप के साथ आपको ये मिल जाता है, ठीक है। बाकी हम गाड़ी की लेंथ की बात कर लेते हैं तो चवालीस सौ पाँच M M, four four zero five, width है अठारह सौ अठारह एम एम, ठीक है। हाइट है सोलह सौ चालीस एम एम, व्हील बेस है छब्बीस सौ छत्तीस एम एम, ठीक है। तो मतलब काफ़ी लंबी काफ़ी ऊंची गाड़ी है, कोई आपको प्रॉब्लम आएगी नहीं कि ऐसा नहीं यही मेरी लगभग गई, तो ऐसा कोई सीन है नहीं इस गाड़ी का। बाकी डोर तो फाइव डोर गाड़ी है, ठीक है, सेवन सीटर नहीं है, फाइव सीटर गाड़ी है। वैसे लोग उसमें छः बैठा लेते हैं, कोई दिक्कत आती नहीं है। फोर थर्टी एट लीटर्स का आपका बूट स्पेस है, आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा स्पेस आपको इस गाड़ी में मिलने वाला है। लगती है कॉम्पैक्ट suv लेकिन है नहीं, बड़ा रॉयल लुक है इस गाड़ी का। बाकी फ्यूल टैंक सिक्सटी लीटर का फ्यूल टैंक इसके अंदर रहा है। ब्रेकिंग की बात कर लेते हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट बात करता है, सेफ्टी में इंक्लूड होता है, तो वो दोनों भाई मजे आ गए, फ्रंट और रियर दोनों में आपको डिस्क मिलेगा। टर्निंग रेडियस भी फाइव पॉइंट सेवन मीटर का है और इसका जो स्टीयरिंग व्हील है वो हाइड्रोलिक यानी काफ़ी फील एंड फीडबैक आपको गाड़ी में मिलने वाला है। व्हील्स की अगर मैं बात करूँ, जो बहुत इसका कैची फीचर एक होने वाला है वो है इसमें आपको भाई अलॉय व्हील मिलेंगे, ठीक है। ये यानी कि आपको बेस मॉडल में आपको अलॉय व्हील कंपनी ने दे दिया तो आप समझ सकते हैं। सत्रह इंच का व्हील है। प्रोफाइल की बात करूँ दो सौ पच्चीस साठ का है। बाकी वो जो है कलर जो है वो सिल्वर में है, आपको डायमंड कट नहीं मिलेंगे, लेकिन जो सिल्वर कलर के होते हैं उस फिनिश में आपको इसका अलॉय व्हील मिलने वाले हैं। कुछ और सेफ्टी फीचर आपको गाड़ी में बता देता हूँ। A B S, E B D, B A, brake assist, electrical stability program, जैसे कुछ फीचर जैसे hill hold control transaction traction control hill descent hill descent नहीं है हिल होल्ड बस सिर्फ़। तो मतलब आप देख सकते हैं कि कितने सारे फीचर बेस मॉडल में आपको मिल गए हैं। ठीक है तो सेंटर लॉकिंग इसमें तो रिमोट वाली मिलती है मतलब चाबी मिलेगी आपको एक अनलॉक डोर लॉक अनलॉक और आपका बूट स्पेस खोलने के लिए। बाकी स्पीड सेंसिंग डोर लॉक मिलेंगे चाइल्ड सेफ्टी मिलेगी इसके अंदर। बाकी एयर कंडीशन जो है वो आपको मैनुअल मिलता है ऑटोमेटिक कोई सिस्टम नहीं है। और फ्रंट एसी है सिंगल जोन आप जैसे जो नॉर्मल कंट्रोल से आप कंट्रोल कर सकते हैं। बाकी इसमें रियर में भी एसी वेंट्स दिए गए हैं, यानी ब्लोअर मिलता है। तो वेंट है पीछे वाले सीट उसमें भी आप बेस वेरिएंट में भी वेंट आपको मिल रहे हैं, आप समझ सकते हैं इक्कीस लाख रुपए कंपनी किस लिए ले रही है। तो एक बहुत अच्छी चॉइस है, अगर आप क्रेटा वेटा topmodel लेते हैं और आपकी इतनी रेंज है, आप स्कॉर्पियो भी देख रहे हैं तो भाई सेफ्टी की अगर बात करूँ तो ऑलरेडी एनकैप नंबर वन गाड़ी है jeep Compass में सेफ्टी का कोई चांस है ही नहीं इसमें कंसिडर करने का मतलब सेफ्टी तो फुल आपको मिलने वाली है। बाकी रिवर्स कैमरा इसके अंदर मिलने वाला है रियर पार्किंग सेंसर आपको मिलने वाले हैं हेडलाइट ऑन इग्निशन ऑन का रिमाइंडर आपको मिलता है इसके अंदर, और स्टीयरिंग की एडजस्टमेंट भी टिल्ट और टेलीस्कोप की दोनों है, बाकी बारह वोल्ट का चार्जर दिया गया, आप रज के मोबाइल अपना चार्ज कर सकते हैं, कोई आपको दिक्कत आने वाली नहीं है। Eight way driver side adjust कर सकते हैं मैनुअली, और फ्रंट जो आपका को पैसेंजर है वो सिक्स वे। तो इससे अच्छी बात अब मुझे नहीं समझ में आ रहा और आपको गाड़ी के अंदर इसमें क्या चाहिए, ठीक है। अंदर का जो इंटीरियर है वो डुअल टोन है, वो थोड़ा फैब्रिक का इस्तेमाल किया गया, लेदर का इस्तेमाल कम किया गया गाड़ी में, जो कि बहुत अच्छा है। अगर आप गाड़ी में इंटर अगर आप गाड़ी में बैठ के देखते हैं शोरूम में जाके, तो आपको कहीं से भी इसमें बेस वेरिएंट का कोई भी फील फीडबैक नहीं मिलेगा, आपको लगेगा topmodel वाली फ्री है, क्योंकि इसमें एट इंच की स्क्रीन दी गई, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। कप होल्डर के साथ आती है गाड़ी, स्पेसिंग का कोई अंदर कोई भी इशू आपको गाड़ी के अंदर मिलने वाला नहीं है। सिक्सटी फोर्टी में आप गाड़ी की speed जो सीट्स हैं उनको स्प्लिट भी कर सकते हैं। ड्राइवर साइड आर्मरेस्ट स्टोरेज आपको मिल जाता है, ठीक है। और ये एक ऐसी चीज़ है गाड़ी के अंदर जो यार मुझे बहुत अच्छी लगती है कि आर्मरेस्ट गाड़ी में दे दो तो काफ़ी अच्छा लगता है। बाकी अगर पावर विंडो की बात करूँ, फ्रंट रियर दोनों में पावर विंडो के चार पावर विंडो मिलेगी। One touch up and down आपको मिलेगा इसके अंदर। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल आपके ओ आर एम मिलेंगे, ठीक है। टर्न इंडिकेटर जो है वो आपके ओ आर एम पे भी दिए गए हैं ताकि वो थोड़ा सही लगे। बाकी एक अगर मैं देख भाई मैं, मैं गाड़ी के आपको फीचर बता रहा हूँ, बट मैं ना तारीफ़ कर रहा था रुक नहीं पा रहा हूँ क्योंकि मैंने गाड़ी इन पर्सन नहीं देखी है, बट मुझे इसका पता है, मैंने भी इसके रिव्यू काफ़ी देखे हैं और मुझे बहुत एक अच्छी गाड़ी लगती है इक्कीस लाख रुपए के हिसाब से, ठीक है। बाकी इसमें इलेक्ट्रिक टेल गेट आपको मिल जाएगा, आप बटन दबाएंगे तो गाड़ी मतलब ऑटोमेटिकली खुल जाएगा, तो चाबी वाला सिस्टम इसके अंदर नहीं दिया गया है। रूफ माउंटेड एंटीना मिला, शार्क फिन एंटीना है, वो तार वाला नहीं है, वो सिस्टम नहीं है कि गाड़ी पे कवर चढ़ाया तार टूट गया, तो शार्क फिन एंटीना है, बट उसका कलर थोड़ा फेडेड का है, ब्लैक फेडेड में क्या है। तो ओवरऑल गाड़ी बहुत अच्छी है। अगर मैं इसकी अब लाइटनिंग की बात कर लेता हूँ, ठीक है, तो एलईडी इसके अंदर आपको मिलने वाली है, हेडलाइट्स भी इसकी एलईडी हैं, ठीक है, और जो टेल लाइट्स हैं वो उसकी हेलोजन दी गई हैं, वहाँ पे भी एलईडी दे सकते थे, बट रियर भी इसका बहुत धांसू है, बहुत क्लासी गाड़ी चाहिए। और जो लोग चाहते हैं कि गाड़ी चोरी ना हो, भाई देखो बुरा मानने वाली बात नहीं, बट सच बताऊँ तो जो क्रेटा वेरेटा गाड़ी है ना, इस चलती है मार्केट में, क्रेटा स्कॉर्पियो वाली गाड़ी चोरी बहुत होती है। तो उस वहाँ से अगर आपको हटना चाहते हैं, गाड़ी संतुष्टि से लेना चाहते हैं तो jeep कंपस मिल जाएगी, कोई वेटिंग भी नहीं है गाड़ी पे फालतू की, ठीक है। बाकी अब इसकी मैं कनेक्टिविटी की बात करूँ तो स्मार्ट कनेक्टिविटी एंड्रॉयड ऑटो और आपका एप्पल कार पे मिलता है आपको, टच स्क्रीन मिलती है, चार स्पीकर के साथ मिलती है और स्टीयरिंग माउंटेन कंट्रोल तक गाड़ी में आपको दिए गए, आप समझ सकते हैं। ब्लूटूथ मतलब ब्लूटूथ भी दिया गया वैसे तो फ़ोन और ऑडियो दोनों यूज़ कर सकते हैं, यूएसबी कर सकते हैं, ऑक्स, एफ एम, ए एम सब कुछ है इसके अंदर। 99.9 फीचर मेरे हिसाब से है इसके, नाइन features हैं, हंड्रेड में से मैं कहूँगा नब्बे features में हैं। अगर किसी गाड़ी में सौ होते हैं तो उसमें नब्बे हैं। बाकी एक लाख किलोमीटर्स की और तीन साल की वारंटी दी गई है और बहुत अच्छी है। बाकी इसके फर्दर वर्जन जो हैं वो यार डीजल में भी आते हैं, डीजल ऑटोमेटिक, पेट्रोल ऑटोमेटिक। तो पर मुझे ये लगता है कि पेट्रोल गाड़ी लेनी चाहिए, एक तो वो पंद्रह साल चलती है, सबसे बड़ी बात, उसका मेंटेनेंस कम होता है डीजल गाड़ी से। बाकी सब आपको अपना चॉइस है। One sixty one B H P आपको मिल रही है, आप समझ सकते हैं कि एक सौ इकसठ बी एच पी कितनी होती है। बाकी मैं ये कहूँगा अगर आप गाड़ी लेना चाहते हैं तो एक बार जरूर जाकर jeep कंपास में देखें, आपको वहाँ पे गाड़ी का जो फील है वो बाकी किसी भी गाड़ी से सबसे अलग मिलने वाला है। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, वीडियो पसंद है लाइक कीजिएगा, कोई और कमेंट हो कुछ और जानना चाहते हो तो बता सकते हैं। तो वीडियो के समाप्त करते हैं, थैंक यू सो मच.